जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों 31 साल के बाद 16 अप्रैल के दिन, जो कि हनुमान जयंती का दिन है, इस दिन बहुत ही शुभ संयोग बन रहे हैं, जो 31 वर्ष के बाद बने हैं। इसीलिए ये जो दिन है, ये बड़ा महत्वपूर्ण है। ग्रहों की स्थितियाँ भी इस दिन बड़ी ही प्रभावशाली होने वाली हैं हनुमान जयंती के दिन। तो क्या कुछ खास होगा, क्या योग बनेंगे और इन योगों में कुंभ राशि के जातक किस तरह से इस हनुमान जयंती के दिन हनुमान जी के साथ साथ शनि को प्रसन्न कर सकते हैं, शनि के जितने भी नेगेटिव प्रभाव हैं उनको दूर कर सकते हैं, ऐसा क्या कर सकते हैं, ये सब कुछ हम इस वीडियो में विस्तार से जानेंगे। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि हनुमान जयंती और शनि इन दोनों का आपस में बहुत ही ज्यादा जुड़ाव है और इस एक दिन में आप शनि के अशुभ प्रभावों से मुक्ति पा सकते हैं, शनि को प्रसन्न कर सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो 16 अप्रैल को हनुमान जी का जन्मोत्सव मनाया जाएगा। हनुमान जी का जन्म मंगलवार के दिन हुआ था, इसी वजह से हर मंगलवार को हर मंगलवार के दिन हनुमान जी की विशेष रूप से पूजा अर्चना की जाती है। लेकिन मंगलवार के अलावा जो शनिवार का दिन है ना, ये भी हनुमान जी को बहुत ही प्रिय होता है। और इस साल तो ऐसा योग बन गया है कि हनुमान जयंती के दिन शनिवार का ही दिन आ गया है। तो हनुमान जी का प्रिय दिन और शनिवार का एक संयोग, ये बहुत ही उत्तम एक दिन बन गया है। इस दिन जो योग है वो बहुत अच्छे हैं क्योंकि इस दिन हर्ष योग रहेगा, हस्त चित्रा नक्षत्र का संयोग है, जिसमें हनुमान जी का पूजन करने से जीवन में सुख समृद्धि मिलेगी, हर्षोल्लास होगा, लक्ष्मी की प्राप्ति होगी। क्योंकि एक तो हनुमान जी का आपको आशीर्वाद प्राप्त होगा जो कलयुग के देव हैं और बहुत जल्दी प्रसन्न होने वाले हैं। साथ में शनि की कृपा पाने के लिए भी ये दिन विशेष है और उन लोगों के लिए तो बहुत ही विशेष है जिनके लिए साढ़े साती चल रही है, ढैया चल रही है। हनुमान जी का पूजन उन लोगों के लिए तो अमृत के समान है कि आपने ये एक उपाय कर लिया, ये पूजन कर लिया, तो समझिए कि जो शनि के दुष्प्रभाव हैं उनसे आपने मुक्ति पा ली। तो इस दिन आप ऐसे क्या कुछ कर सकते हैं, क्या योग है? तो योग की हम बात करें तो हनुमान जयंती पर इस दिन शनि जो है अपनी राशि मकर राशि में होंगे। इकतीस साल पहले ऐसा योग बना था जब मकर राशि में शनि थे और हनुमान जयंती का दिन था, लेकिन उस दिन मंगलवार था और अब शनिवार है। ज्योतिष में मंगल और शनि दोनों ही क्रूर ग्रह हैं और दोनों के दोषों को दूर करने के लिए पूजा पाठ किए जाते हैं। अब ये चैत्र मास की पूर्णिमा तिथि है, मां लक्ष्मी को भी बहुत पसंद होती है और इस हनुमान जी का देखिए, अगर हम देखें ना हनुमान जी के जन्म की दिन जो अगर देखें तो उस दिन उच्च के सूर्य थे और उच्च के ही मंगल थे और सूर्य पर दृष्टि बनी हुई थी। तो इस साल एक और ये संयोग बना है कि हनुमान जयंती पर उच्च के सूर्य हैं, क्योंकि सूर्य अपनी उच्च राशि में बैठे हुए हैं, मेष राशि में, लेकिन मंगल उच्च के नहीं है। शनि मकर राशि में है और गुरु मीन राशि में है। लेकिन एक और योग है, मेष राशि में सूर्य, बुध, राहु, इन तीनों की युति भी हो रही है और केतु आपके भाग्य भाव में बैठे हुए हैं। तो ये इस दिन के लिए इतना महत्वपूर्ण है कि आप उपाय अगर करते हैं तो ये उपाय आपके लिए बहुत हितकर साबित होंगे। एक उपाय तो ऐसा है जो बहुत ही शुभ रहेगा, एक दीपक और एक जो सिंदूर है इसका उपाय। लेकिन उसके अलावा भी कुछ ऐसे उपाय हैं जो आप कर सकते हैं, तो वो हम सब कुछ अभी जानते हैं। चलिए, जो लोग लंबे समय से आर्थिक तंगी का सामना कर रहे हैं और पैसा आने के बाद भी जेब में टिक नहीं पा रहा है, यानी पैसा आ रहा है लेकिन टिक नहीं रहा है, न जाने कहां कहां से खर्चे निकल आते हैं, तो क्या करें? हनुमान जयंती के दिन, शनिवार के दिन सुबह स्नान आदि करने के बाद पीपल के ग्यारह पत्ते लें, उनको धोकर साफ करें या फिर गंगा जल से उनको स्वच्छ कर सकते हैं और फिर चंदन से उस पर लिखें श्री राम। चंदन आप किसी कोई सा भी चंदन यूज कर सकते हैं। श्री राम उन ग्यारह पत्तों पर लिखना है और अपने मन की बातें प्रभु से अपनी इच्छा पूरी करने की प्रार्थना आपको करनी है और वो आपको जो हनुमान जी की मूर्ति होती है उस पर अर्पित कर देने हैं। आप चाहें तो माला भी पहना सकते हैं, आप चाहे तो उनके कदमों में, उनके चरणों में आप ये अर्पित कर सकते हैं। वैसे माला पहना है तो ज्यादा अच्छा है क्योंकि इस पर श्री राम लिखा हुआ है। चरणों में ना रखें, श्री राम की माला पहना दें आप उनके इस ग्यारह पीपल के पत्तों की, तो ये आपकी इच्छा पूरी करेगी। साथ साथ लिखते हुए आपको इच्छा जरूर बोलनी है। अब हनुमान जयंती के दिन शनिवार का दिन है, तो देखिए इस दिन शनिवार के दिन लोग व्रत भी करते हैं और हनुमान जयंती के दिन भी व्रत करते हैं। तो हनुमान चालीसा का पाठ करना तो आपके लिए बनता ही है। ये तो सबसे ज्यादा पावरफुल पाठ होता है हनुमान चालीसा का पाठ। तो इस दिन हनुमान जी को बूंदी का भोग लगाएं, प्रसाद के रूप में सभी को बांटें और हनुमान जी के पाठ का आप एक प्रण ले सकते हैं, इस दिन संकल्प ले सकते हैं कि आप प्रतिदिन इतने पाठ हनुमान चालीसा के करेंगे। अगर आप अपनी कोई इच्छा पूरी करना चाहते हैं तो इस दिन से आप शुरू कर सकते हैं। मान लिया आप 21 दिन के लिए कर रहे हैं, इकतालीस दिन के लिए कर रहे हैं या 11 दिन के लिए ही कर रहे हैं, तो हनुमान चालीसा के पाठ करना शुरू करें इस दिन से संकल्प लेकर कि आपको प्रतिदिन 11 पाठ करने हैं, तो निश्चित रूप से आपकी वो इच्छा पूरी होगी। घर में बड़ा ही कलेश रहता है, सुख शांति नहीं है, पैसा है पर सुख शांति नहीं है, तो इस दिन आप क्या करें, आप बजरंग बाण या फिर सुंदरकांड का पाठ करें। इस दिन सुंदरकांड का पाठ करेंगे तो मानसिक शांति तो मिले ही मिलेगी ही, घर में जो भी नकारात्मक ऊर्जा है वो दूर होगी, सकारात्मक ऊर्जा का प्रसार होगा। इस कार्य को कर सकते हैं आप।
अब कुंडली में ग्रहों का अशुभ प्रभाव है, उसको कम करना चाहते हैं, तब क्या कर सकते हैं? तब आपको क्या करना है? लौंग जो होती है, लौंग और जो सरसों का तेल होता है, सरसों के तेल का एक दीपक जलाएँ और उसमें लौंग डाल दें, साबुत। इससे भगवान हनुमान की आरती करें, ये बहुत शुभ माना जाता है। कहते हैं कि इस उपाय को करने से कुंडली में मंगल और शनि के दुष्प्रभाव दूर होते हैं। और पीपल के पेड़ के नीचे हनुमान चालीसा का एक पाठ भी कर लें, ग्रहों की स्थिति बहुत ही सफल होगी, ग्रहों की स्थिति आपके लिए पॉजिटिविटी लेकर आएगी। अब उस एक उपाय के बारे में जानेंगे जो सबसे महत्वपूर्ण है, जो आपको करना ही करना है। तो वो क्या है? आपको क्या करना है? हनुमान जी के सामने एक दीपक जलाना है और हनुमान जी के जो हनुमान चालीसा का पाठ है वो करना है। इस दीपक के साथ आपको क्या करना है? एक दीपक जलाना है और ये दीपक कैसा होना चाहिए? ये आटे से बना हुआ दीपक चाहिए। अगर आप आटे से बना हुआ लेते हैं तो बहुत अच्छा है, लेकिन अगर आप उड़द होती है ना, उड़द की दाल, तो उड़द के, उड़द को आप साबुत को पीस लें और उसके, उसका जो आटा सा वो गूंथ कर उसका एक दीपक बनाएँ। उड़द का एक आटे का दीपक बनाना है और एक सूत लेना है, कलावा बोलते हैं या सफेद सूत आता है, उसके धागे से बत्ती बनानी है और तेल आप कोई भी ले सकते हैं, जो आपकी इच्छा, चमेली का ले लें या कोई और तेल ले लें, सरसों का तेल ले लें। उस तेल में, उस दीपक में सूत के धागे की बत्ती बनाकर जलाना है और उसमें थोड़ा सा सिंदूर डाल देना है। ये दीपक ऐसा होना चाहिए। और तब बैठकर हनुमान चालीसा का पाठ करें और शाम के समय सुंदरकांड का पाठ जरूर करें। वाकई में अगर आप चाहते हैं ना कि आपकी इच्छा पूर्ण हो, एक ही ए, एक ऐसा उपाय है जो आपके जीवन में दुखों को दूर करेगा, शनि को प्रसन्न करेगा, अशुभ प्रभावों को दूर करेगा। शनि के शनि की बहुत जल्दी कृपा आप पर होगी। तो आपने अच्छे से जान लिया है, उड़द के आटे से दीपक बनाकर सूत के धागे से बत्ती बनाएँ और तब किसी भी तेल का दीपक जलाएँ और उस तेल में थोड़ा सा सिंदूर डाल दें, तब पूजा करें। हनुमान चालीसा करेंगे तब भी और सुंदरकांड का पाठ करेंगे तब भी, और ये करने ही करने हैं आपको अगर आप चाहते हैं कि हाँ आपके लिए सब कुछ अच्छा हो। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।